Emitra Training Course के अंदर आज मैं आपको बताने वाला हूं राजस्थान सरकार की पालनहार योजना के जो भी लाभार्थी हैं उन सभी का नवीनीकरण आप अपने ई मित्र पे किस प्रकार से कर सकते हैं।
तो सबसे पहले आपको ई मित्र पे लॉगिन हो जाना है। उसके बाद यूटिलिटी टाइप सर्विस पे क्लिक करेंगे। उसके बाद सर्च बॉक्स के अंदर आपको टाइप करना है पालनहार। जैसे ही पालनहार आप टाइप करेंगे तो यहाँ पे पालनहार की सर्विस आपको दिखाई देंगी। पालनहार रजिस्ट्रेशन, इस वाली सर्विस का चयन करना है। इस वाली सर्विस का चयन करने के बाद ओके बटन दबाएंगे और आप पालनहार योजना के पोर्टल पे पहुंच जाएंगे। तो जैसे ही ओके बटन प्रेस करेंगे तो आप यहाँ पे आ जाएंगे। यहाँ पे आने के बाद रिन्यूअल करने के लिए पालनहार रिन्यूअल का ऑप्शन मिलेगा, आप जस्ट यहाँ पे क्लिक करेंगे। उसके बाद कौन से ईयर का रिन्यूअल करना है उस ईयर का सिलेक्शन करेंगे। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये ईयर मैंने ले लिया। उसके बाद आप यहाँ पे एप्लीकेशन आईडी से रिन्यूअल करना चाहते हैं या फिर जन आधार कार्ड से डिटेल खोजना चाहते हैं, तो दोनों में से कोई भी एक ऑप्शन ले लेंगे। तो जन आधार कार्ड बेस्ट है तो मैं जन आधार कार्ड ले लेता हूँ। उसके बाद जन आधार कार्ड संख्या यहाँ पे दर्ज करेंगे। जन आधार कार्ड संख्या दर्ज करने के बाद सर्च पे क्लिक करेंगे। जैसे ही सर्च पे आप क्लिक करेंगे यहाँ पे पालनहार की डिटेल दिखाई देंगी। तो दोस्तों देख सकते हैं ए वाले भाग के अंदर पालनहार की एक कंप्लीट डिटेल है जिसे आप देख लेंगे। उसके बाद आप आगे बढ़ेंगे, बी वाले भाग के अंदर जितने भी बच्चे पालनहार योजना के साथ जुड़े हुए हैं वो सभी दिखाई देंगे। तो यहाँ पे देख सकते हैं सत्यापन लंबित बता रहा है, यानी कि इन दोनों का सत्यापन होना है। तो जितने भी बच्चे हैं उनका सत्यापन करने के लिए सबसे पहले आधार कार्ड संख्या डालेंगे उस बच्चे का जिसका सत्यापन करना है। फिर शाला दर्पण पे क्लिक करेंगे। अगर गवर्नमेंट स्कूल का बच्चा है तो ऑनलाइन वेरीफाई हो जाएगा। अगर ऑनलाइन वेरीफाई नहीं होता तो इसको क्लोज पे क्लिक करेंगे। जैसे कि ये प्राइवेट स्कूल का बच्चा है, वेरीफाई नहीं हुआ, तो एक बार फिर से मैं यहाँ पे आधार कार्ड संख्या उस बच्चे की एंटर करके वेरीफाई भामाशाह वाले ऑप्शन पे क्लिक करूँगा और इस बार इसकी डिटेल इस प्रकार से ओपन हो जाएगी। जैसे ही डिटेल ओपन होगी तो आप एक एक करके डिटेल भरेंगे और यहाँ पे अध्ययन प्रमाण पत्र ऑनलाइन इस बच्चे का अपलोड करेंगे। तो मैंने यहाँ पे क्लिक किया तो सबसे पहले यहाँ पे नाम, डेट ऑफ बर्थ वगैरह आ जाएगी। तो सबसे पहले स्टडी कहाँ पे कर रहा है, आंगनवाड़ी है, कॉलेज है, विद्यालय द्वारा शिक्षा है, सरकारी विद्यालय है, प्राइवेट विद्यालय है, तो ये सभी ऑप्शन मिल जाते हैं। तो जिस प्रकार की स्कूल के अंदर वो पढ़ाई कर रहा है, जिस प्रकार के संस्थान के अंदर वो पढ़ाई कर रहा है, उसका आप चयन करेंगे। उसके बाद कौन सी क्लास के अंदर बच्चा पढ़ाई कर रहा है उसका चयन करना है। तो जो स्टडी क्लास के अंदर जो आपने लिया है उसके अकॉर्डिंग अगले भाग दिखाई देंगे। तो यहाँ पे देख सकते हैं मैंने प्राइवेट स्कूल लिया है तो यहाँ पे सभी क्लास दिखाई दे रही हैं, तो मैं क्लास का चयन करूँगा। उसके बाद यहाँ पे प्रिंसिपल का नाम, स्कूल के प्रिंसिपल का नाम लिखना है जो अध्ययन प्रमाण पत्र के ऊपर अंकित रहता है। यहाँ पे प्रिंसिपल के मोबाइल फ़ोन संख्या अंकित करनी है, ये भी अध्ययन प्रमाण पत्र के ऊपर लिखे हुए होते हैं, वहाँ से देख के लिखेंगे।
उसके बाद यहाँ पे स्कूल का नाम लिखना है सेंटर नेम के अंदर, तो यहाँ पे स्कूल का नाम लिखना है कंप्लीट डिटेल के अंदर जो स्कूल का नाम है। उसके बाद स्कूल का एड्रेस आपको सेंटर एड्रेस के अंदर कंप्लीट डिटेल में फिलअप कर लेना है। उसके बाद जो अध्ययन प्रमाण पत्र होता है उसका जो भी फॉर्मेट होता है इसी वीडियो के नीचे लिंक है वहाँ पे मिल जाएगा। उसको स्कूल से कंप्लीट तैयार करवा के लेके आएगा जो आवेदक हैं। उसके बाद उसको आप यहाँ पे स्कैन करके अपलोड करेंगे पीडीएफ फॉर्मेट के अंदर। तो यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं ये प्रमाण पत्र है, अध्ययन प्रमाण पत्र। चूज फाइल में जाएंगे, यहाँ से ये प्रमाण पत्र ले लिया, एजुकेशन सर्टिफिकेट अभी आप देख सकते हैं। ओपन पे क्लिक करूँगा तो ये अध्ययन प्रमाण पत्र यहाँ पे अपलोड हो जाएगा। उसके बाद इस बच्चे की डिटेल सेव करने के लिए सेव चाइल्ड डिटेल का ऑप्शन है, यहाँ पे क्लिक करूँगा और इस बच्चे का वेरिफिकेशन हो जाएगा। और इस बच्चे का वेरिफिकेशन होने के बाद ये बच्चा यहाँ पे ऐड हो जाएगा। तो मैं यहाँ पे वेट करता हूँ, ये ऐड हो चुका है। इस प्रकार से आपको मैसेज मिल जाएगा, बाल रिकॉर्ड सफलतापूर्वक सहेजा गया, नवीनीकरण को पूर्ण करने के लिए कृपया सभी बच्चों का सत्यापन करें। यानी कि ये तो बच्चा हो गया दोस्तों, देख सकते हैं ये हो गया है। अब अगले का करने के लिए आपको वापस इसी प्रोसेस को फॉलो करना है और उसके अगले वाले बच्चे का भी वेरिफिकेशन करना है। ये वाला देख सकते हैं, इसका सत्यापन लंबित है तो इसके लिए सेम प्रोसेस करेंगे, इसका भी सत्यापन हो जाएगा। और दोस्तों देख सकते हैं जब सभी का सत्यापन हो जाएगा तो इस प्रकार से बताएगा। एक बार इस जगह पे सभी बच्चे का सत्यापित हो जाए उसके बाद आपको फाइनल सबमिट करना है। एक ही बार में सभी बच्चों का सत्यापन कर लेना है, सभी बच्चों का सत्यापन हो जाए, जिस प्रकार से मैंने एक का किया उसी प्रकार से आपको सबका करना है। उसके बाद आपको ये फाइनल सबमिट वाले बटन पे क्लिक करना है। यहाँ पे ऑटोमेटिक सभी बच्चों का सत्यापन होगा तो ये बटन दिखाई देगा, तो यहाँ पे क्लिक करेंगे। उसके बाद पालनहार का या तो आप फिंगरप्रिंट ले सकते हैं, आइरिस ले सकते हैं या फिर ओटीपी से पालनहार का सत्यापन करेंगे। तो यहाँ पे फिंगरप्रिंट ले लेना है पालनहार का, तो मैं यहाँ पे फिंगरप्रिंट ले लेता हूँ, आप ओटीपी भी ले सकते हैं। और यहाँ पे इस प्रकार से मैसेज मिल जाएगा जैसे ही फिंगरप्रिंट कैप्चर हो जाएगा और यहाँ पे पालनहार योजना का नवीनीकरण का आवेदन सफलतापूर्वक सबमिट हो जाएगा। उसके बाद आप क्लोज बटन दबा देंगे और इस प्रकार से आवेदन हो जाएगा। उसके बाद इसकी एक बार प्रिंट आउट निकाल लेनी है और कस्टमर को दे देनी है। फिर वही प्रोसेस अपनाना है, ईयर लेना है, जन आधार कार्ड डालने हैं यहाँ पे और फिर सर्च पे क्लिक करना है, डिटेल ओपन हो जाएगी। और इस बार जब डिटेल ओपन होगी तो अंत में सिर्फ क्लोज का बटन दिखाई देगा, इसके अलावा कोई भी बटन आपको दिखाई नहीं देगा। फाइनल सबमिट हो चुका है तभी क्लोज का बटन दिखाई दे रहा है। यहाँ पे क्लोज बता रहा है, इसका मतलब है कि आपका आवेदन फाइनल सबमिट हो चुका है। तो इस बात को भी आपको समझ लेना, एक बार देख लेना खोल के क्लोज बता रहा है, इसका मतलब सबमिट हो चुका है। उसके बाद कंट्रोल पी प्रेस करेंगे, प्रीव्यू दिखाई देगा तो इसकी प्रिंट आउट निकालेंगे, कस्टमर को दे देंगे और ई मित्र कियोस्क का काम यहीं पे समाप्त हो जाएगा। और इस प्रकार से पालनहार योजना के नवीनीकरण का आवेदन सफलतापूर्वक सबमिट हो जाएगा। तो आपको ये जानकारी अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन ऑन करें, जिससे कि ऐसे ही और वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके और आप ई मित्र की सर्विसों को अच्छे से काम में लेना सीख के ई मित्र पे ज़्यादा से ज़्यादा कमाई कर सके। तो चैनल को सब्सक्राइब भी करना है, ऑल नोटिफिकेशन भी ऑन करना है और अन्य किसी भी सर्विस के बारे में आपको जानकारी की जरूरत है तो हमारे चैनल पे वीडियो अवेलेबल हैं, उन सभी वीडियो को आप देख सकते हैं। तो बाय बाय दोस्तों, बहुत जल्दी मिलेंगे एक नए दमदार वीडियो के साथ।